गुड मॉर्निंग गाईज गुड मॉर्निंग नमस्ते नमस्ते आज की नई नमस्ते खेलते हुए काना का देख लिजिए गाईज गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग कहा जा रहे हैं आजाओ आजाओ आज आज एक लाड़ी भाईया हाई हाई है लो हेलो गाईज कैसे है आप लोग देखिए रजीनी कान तोला स्टाइल में है पापा गुद मानें क्या खा रहे हैं जी बहुत छोटा चोकलेट लिया है पापा गुद मानिंग मंटु भाईया बाइया तो आज बमानी खाली चोकलेट सेट लिया जाता है इस ने खुड़ता है हाह ऐसे नहीं खाए जाता है ऐसे यह खाए जाता है न खाना न खाना हुद जा रहे हैं अटा बोड़ेने रोटी बनाने के लिए आप लगों भी आजे ये खाने के लिए फटा जा रहे हैं वहाँ चला गया है और हम कुछ नहीं खा रहेंगा ही रोटी बना रहा है मम्मी अब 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 आए तो यह पर नहीं सोने दो आजा गए देखिये आपने पापा के आजमने उली कोच रहे है एए हुआ है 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 शोब हाई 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 पार्थ पाप नहां दोके सो गए है पार्थ प्रभाव प्रभी नहां चुके हैं मंटु प्रभी नहां लिए हैं पापा बीना लिए क्या हुआ जी लगल जर यह से लह सो रहा तो आई हाई जारा है पाब जाना शाधी में अपने दोस्त के बेहन की शाधी में प्यूस मिल जाए है चीज़ दिखा दो जा रहा है जा रहा है इस पापक छोड़ने जा रहा है उनको पार्तवाबु अभी सो गए है हम काफी पी रहें गाईज आप लोग भी आके पी जेए बाए बाए अच्छे सराना अराम से चलाना देरे देरे चलाना आध दाइर कुस्छ पापवाबी शुरे तो सारे कप्देश अर्याद ऑखली आपने इदर की सफाई करती है इदर की वी हो गई है इतने सारी कपड़े तय लगाने हैं सारी कपड़ों को तय लगा देती हूं और इप टैनिंग टेबल सभी करते हैं कर उसको जाना है फिर हो नहीं पाता है थक जाते हैं साम हो गई है लोग बाहर बैठे हैं पार्दी आई कर खेल रहा है बैठे यह देखिए घुड़ों को आज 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 आज़ा है कि दबार दिया है जूड बोला ना जूड बोला ना जूड बाजी बदमाज उंगली छेद में डाल के फालतु में चिला रहे हैं कि उंगली दब गई है लाई इदर लाई है जाने किचन साप करने इतना सारे बरतन दोने के लिए क्योंकि आरेखा नहीं आएगी तो लड़का आया था वो कहा है कि आज नहीं आएंगी कहीं जा रहे है कि आज गाइज गैस भी साफ कर दिया सारे बरतन दोने के लगा दिया है अब शूप जाएंगे तो रखी लिए और कभी भी बन गई आज भी यां पीने के ले फुटा फुटा कटे लिए मेल ऑषी को लिए रखें हो तर चलंन हो रहें है थैसी को प्यार करणुंगे रहा है जो वागो वागो बहुत बाद्माशी कंते हो बहुत है आई है लो हलो गाई ब्स सथ ersżyना नमस्ते है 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 अले गुडिया काता हो या बाबू बाबू को भूग लगी या यह देखिए गाई चोटी गुडिया मेरी गुदू में है शुला दो बैनी को शुला दो अब अब आखिए पीछे पड़ी रहते हो अखिया निकालना इनके बराबर तो डॉल गाई देख लिजी इनसे बड़ी है तो यह निकाल दिया गाई दोनों बच्चे आँ बैठके खेलने मेरे राजा दो दो राम लखन देखिए अब जिए अखिया ना रहे है और चाहल में न बनाए वे दाल में एक चाहल बनाए गार्या है और आज चोखा बनेगा अलू चमाटर को वाल दिया है तम चैटर नी बाबू अपना वीडियो खुद पनाने के लिए मुबाईल ले लिया है तो ता कैसे बड़ा हुआ यह से कर दिए नहीं से करके दिखा दिए गाइज को यह देखिए विजय एए तो मोदी जी बन गया देख लिए मोदी जी जी अशे करते यह बहुत से यह करते हैं करके दिखा दिए अहां हाई हाई हेलो हेलो गाई नमस्ते गाई इसे इतना धिर धिर है है आशे एशे एशे हाई हाई राग यह हाई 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 ंतमा कियो हूँ मैं इतना क्यूआ क्यों motorcycle بending प्यारा क्यों वेड़ा आप्यारा मैं आच्छा रेत्ट वूंडJennifer और आज आपको कई वाराइटी का दिखाएंगे यह देखिए धनिया की चट्नी टमाटर की चट्नी चोखा एक आईटम नहीं कहीं है एक दो तीन चार पांच छे सब्सक्राइब मज़ा आजाएगा अस्तों हुआ है गाइज आपने चो चत्नी देखा वो एक साथ इतनी सारी चोखा चतनी नहीं देखाएंगे चक्ति आलू नीया की चट्नी आलू तमाटर की चट्नी चोखा ईवी चोखा आलू धनिया चोखा आ जाना निकाल देने जा रहे हैं अज़ पूरा देशी इस्टाइल में खाना है थोड़ा सा देशी घी डालने मजा जाएगा खाना खाय लिजी सार गाइट प्यूस को अलू और धनिया का चोपा बहुत अच्छा लगता है इसलिए उनको यह वाला दिये रहे हैं ट्रमाटर अलू का अगा है वाल गारे सब्सक्राइब खाने खाने थोड़ा थोड़ा मजा लेगे आग प्यूस ने चोखा का याद दिला इसलिए इतने आइटम की चोखे बन गया है मजा आगे देखने भाई वहांना के आप शोनी की ट्यारी कर रहे हैं और बापु वोड़ो गुड़नाट बूल दो गुड़नाइट गाई पुजी लाइक करें सब्सक्राइब करें केमेंट करें शेयर करें धीर सार प्यार दिजिए अब मुझे कुब लाइक करें खूब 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 लाइक करिए पिल दिजी हाई हाई हैलो है लो गाई नमस्ते काई गाईज बेर बाब करें लाइक करें सब्सक्राइब और शेर करें और प्यार दीज़िएंगे।